नमस्कार दोस्तों, मैं एस्ट्रोलॉजर सचिन स्वागत और अभिनंदन करता हूँ अपने सभी प्रिय दर्शकों का। मंगल का राशि परिवर्तन 16 अक्टूबर को हो रहा है। मंगल मिथुन राशि में प्रवेश करेंगे। मिथुन राशि के स्वामी होते हैं बुध। 16 अक्टूबर से 13 नवंबर तक यहाँ पर रहेंगे मंगल देव। ग्रहों के सेनापति मंगल साहस पराक्रम के कारक ग्रह हैं और मंगल की दो राशियाँ हैं, मेष और वृश्चिक राशि। मंगल शुभ हो तो आपको शुभ फल देते हैं या कोई भी ग्रह शुभ होता है तो शुभ फल देता है। मंगल चंद्रमा के साथ बहुत ही अच्छा महसूस करते हैं, उनके परम मित्र हैं। बुध के साथ थोड़ी सी शत्रुता रखते हैं। तो मंगल का मिथुन राशि में जाना या शत्रु राशि में जाना, दीपावली से पहले उनका यह परिवर्तन दीपावली के बाद तक रहेगा। तो आइए, क्या परिणाम आपकी राशि को होने वाले हैं ये मैं बताऊंगा। यह जानकारी चंद्र राशि और नाम राशि पर आधारित होगी। तो आइए शुरुआत करते हैं। कुछ राशि की जिंदगी में बाहर आएगी, कुछ राशियों को सावधान रहना होगा। इस वीडियो में हम उपाय भी बताएंगे, सब कुछ बताएंगे, ध्यान से सुनिएगा, समझिएगा तो ये दीपावली शुभ होगी। दीपावली से पहले और दीपावली के बाद लाभ ही लाभ होता चला जाएगा। और जिनकी जिंदगी में मंगल अशुभ प्रभाव लेकर आ रहे हैं वो बताए गए उपायों से अपनी जिंदगी को और अच्छा कर सकते हैं। और मैं सभी लोगों से आग्रह करूंगा कि साल 2023 को अच्छा बनाने के लिए, साल 2023 को शुभ बनाने के लिए आप लोग अपनी जन्म कुंडली बनवा सकते हैं। दिए गए नंबरों पर संपर्क करिए और अपनी जन्म कुंडली बनवाइए ताकि आने वाले वक्त के बारे में वक्त से पहले जानकर उसको और खूबसूरत बनाया जाए। तो अब जानते हैं आपकी राशि के लिए मंगल क्या लेकर आ रहे हैं। अब हम बात करेंगे सिंह राशि की। तो सिंह राशि के जातकों के लिए मंगल उनके नवम और चतुर्थ भाव के स्वामी होने के साथ साथ योग कारक ग्रह भी है और मिथुन राशि में गोचर के दौरान एकादश भाव में विराजित होंगे। तो कुंडली में एकादश भाव को माया का भाव कहा गया है, पैसों का भाव कहा गया है, परिवार का भाव कहा गया है, पारिवारिक एकजुटता का भाव कहा गया है। तो शुभ फल मिलने वाले हैं आपको। आर्थिक जीवन में आपके द्वारा किए गए निवेश का लाभ मिलेगा। जो भी आप पैसे का इन्वेस्टमेंट करेंगे वो डबल होकर मिलेगा। सुख सुविधाएं बढ़ेंगी, ऐशो आराम बढ़ेगा, आपके दिल को चैन मिलेगा, चेहरे पर खुशी दिखाई पड़ेगी। कार्य क्षेत्र में जो आपने प्रयास किए हैं, जो आपकी खोज थी, जो आपका अनुभव था, उससे आपने जो काम किया उसका रंग अब दिखाई पड़ेगा। अब मंगल देव आपकी ऊर्जा को बढ़ा देंगे, ताकत को बढ़ा देंगे। आप हर एक काम को करने में सक्षम होंगे। आपकी तनख्वाह बढ़ सकती है। साथ ही साथ जो आप चाहते थे वो हो सकता है। मन के मुताबिक आपको कार्य क्षेत्र में सफलता मिल सकती है। Business व्यापार आगे चल सकता है। प्रॉपर्टी में अच्छा प्रॉफिट हो सकता है। आपका अपना घर बनाने का सपना भी पूरा हो सकता है। अब आप किराए की दुकान या किराए का ऑफिस छोड़कर या किराए का घर छोड़कर अपना कुछ बना सकते हैं। आपको समाज में मान सम्मान, खुशियां भी प्राप्त होंगी। संतान का साथ भी मिलेगा। संतान की बुद्धि भी तेज होगी जिससे वो पढ़ाई लिखाई में अच्छे होंगे। हाँ, अगर आपकी शादी हो चुकी है तो थोड़ा सा टेंशन हो सकता है। पति पत्नी के बीच में नोकझोंक हो जाए, ऐसा संभव है, या आपकी संतान को थोड़ा सा कष्ट हो जाए, या जो गर्भवती महिलाएं हैं वो थोड़ा ज़्यादा ख्याल रखें।
आप पारिवारिक जीवन में आपको परिवार वालों का साथ मिलेगा, माता-पिता का आशीर्वाद, छोटे बड़े भाई बहनों का साथ मिलेगा। आपके घर में शुभ और मांगलिक कार्य हो सकते हैं। आपकी घर में लोगों का आना जाना हो सकता है। कोर्ट कचहरी के अगर कोई मामले हैं, लड़ाई झगड़े के मामले खत्म हो सकते हैं, उसमें उम्मीद की किरण दिखाई देगी और फैसले आपके पक्ष में भी आ सकते हैं। आपकी लाइफस्टाइल काफ़ी अच्छी होगी, आपके अंदर ऊर्जा होगी, साहस होगा, परंतु आप बदलते हुए मौसम से अपना ख्याल रखिएगा, सेहत का ध्यान रखिएगा, अपने और अपने बच्चों की सेहत का पूरा ध्यान रखिएगा। आप ग्यारहवें भाव में जब मंगल होता है तो दोस्तों की मदद मिलती है, अच्छी दोस्ती यारी हो जाती है, प्रेम संबंध अच्छे हो जाते हैं, वैवाहिक जीवन में तनाव के बाद शांति हो जाती है, वैवाहिक जीवन अच्छा होता है, शादी के योग भी बन जाते हैं, लेकिन थोड़ा सा लेट लतीफ़ी हो जाती है शादी में। आप साहसी होंगे, जो काम ठान लेंगे कर लेंगे, पीछे मुड़कर नहीं देखेंगे। आपके जो प्रयास होंगे वो इतने अच्छे होंगे, इतने ज़बरदस्त होंगे कि असफलता आपसे दूर रहेगी। इस समय में आप बहुत कुछ अच्छा करने वाले हैं। आपके जो साथ के लोग हैं उनके साथ आप थोड़े से रूड हो सकते हैं, तो अपनी ज़ुबान को मीठा रखिएगा। आपके लिए ये वक्त जो है अपने स्वास्थ्य का ध्यान देना है, ज़ुबान को मीठा रखना है और अपने बच्चों की सेहत का ध्यान पे रखना है। और ग्यारहवें भाव में जब भी मंगल जाता है तो सुख और समृद्धि लेकर आता है। जीवन के हर एक क्षेत्र में आपको सफलता मिलने लगती है और आप उच्च पद पर चले जाते हैं, यानी Promotion वगैरह हो जाती है। तो जिन लोगों ने आपके लिए कुछ किया है, जैसे आपके माता-पिता ने आपको बड़ा किया, किसी दोस्त ने आपको अच्छी सलाह दी, आपके टीचर ने आपको ज्ञान दिया, तो उनका thank you करना मत भूलिएगा। और जिन लोगों ने आपके जीवन में कुछ आपको आगे बढ़ने में सहयोग किया है, उनका आशीर्वाद लेकर आप और बड़े बन जाएंगे। घमंड मत करिएगा और बहुत अच्छे परिणाम आपको मिलने हैं वाले हैं। बहुत अच्छे बड़े व्यापारी हो सकते हैं और बहुत ही अच्छे रिजल्ट आपको नौकरी और व्यापार में मिलेंगे। धार्मिक बने रहिएगा। बुरी संगति में पड़ गए या आपकी जन्म कुंडली में मंगल खराब हुआ तो आप पैसों की बर्बादी भी कर सकते हैं। गुरु का अपमान करना, माता-पिता का अपमान करना, अपने से बड़ों का अपमान करना आपको बर्बाद कर देगा। केसर का तिलक या पुखराज रत्न धारण किसी जोशी से पूछकर आप पहन सकते हैं। घर में आ, आपके संतान का जन्म भी हो सकता है। काले सफेद कुत्ते की सेवा करें, भगवान हनुमान को सिंदूर चढ़ाएं और मंगलवार का व्रत रखें, मेहमानों को मिठाई खिलाएं, अपने भाइयों की देखभाल करें और सोने का बेजोड़ छल्ला पहन सकते हैं। औरतों से झगड़ा न करिएगा। हनुमान जी को सिंदूर और सिंदूर भी चढ़ाया जा सकता है और अपनी पैतृक संपत्ति को ना बेचें। और ध्यान रखिएगा, गुरु का अपमान करना, विरोध करना या धार्मिक चीजों से दूर रहना या धर्म के विरुद्ध जाना या अपने पिता की संपत्ति को बेच देना अपनी अय्याशी के लिए या बिना पिता की अनुमति के उनकी बनाई हुई चीजों को बर्बाद कर देना, अगर आप ऐसा करते हैं तो आपकी दीपावली काली हो जाएगी। और अगर आप अपने 2023 के बारे में जानना चाहते हैं, अपने 2023 को और बेहतरीन बनाना चाहते हैं, तो दिए गए नंबरों पर संपर्क करें। हम आपकी 2023 की कुंडली बनाएंगे और आपको बताएंगे कि आगे आने वाले दिन आपके कैसे हैं और किन उपायों से आप और बेहतर कर सकते हैं। दिए गए नंबरों पर संपर्क करिए और 2023 को अभी से सुधार लीजिए। हरिओम। ये जो गणेश लक्ष्मी रुद्राक्ष आप देख रहे हैं, ये गणेश लक्ष्मी रुद्राक्ष कोई सामान्य रुद्राक्ष नहीं है, ये ओरिजिनल नेपाली रुद्राक्ष हैं। ये गणेश जी हैं, इसमें भगवान विष्णु का आशीर्वाद है। दूसरा, ये सप्तमुखी महालक्ष्मी रुद्राक्ष है, इसमें सात देवियों का आशीर्वाद है, एक नहीं सात देवियों का। तो सात देवियां जब आप पर प्रसन्न होंगी, और धन के देवता कौन है? धन के देवता हैं, धन के देवता हैं कुबेर कह लें आप, धन के देवता कुबेर को ज्यादातर मानते हैं, या धन की देवी माँ लक्ष्मी है, या आप कहें कि धन को देने वाले ग्रह कौन से हैं, वो है जुपिटर, यानी कि देवगुरु बृहस्पति। तो माँ लक्ष्मी का भी आशीर्वाद है, जुपिटर का भी आशीर्वाद है, कुबेर देवता का भी आशीर्वाद है। तो ये आपके लिए बहुत बढ़िया चीज रहेगी। जब आप इसकी पूजा करेंगे तो आपके घर में सुख समृद्धि आएगी। इसके साथ साथ इसमें स्फटिक का श्रीयंत्र है। जिस घर में स्फटिक का श्रीयंत्र होता है वहां पे माँ लक्ष्मी दौड़ी चली जाती है। भगवान विष्णु का वास होता है। जहां जहां पर, जैसे आप कहते हैं ना, जहां पर खुशबू होगी, जहां पर खुशहाली होगी, जहां पर भगवान विष्णु का वास होगा, वहां पर माँ लक्ष्मी अपने आप चली आएंगी। वो देखेंगी कहाँ पर स्फटिक का श्रीयंत्र है, कहाँ पर गणेश लक्ष्मी रुद्राक्ष है जिसकी मेरा भक्त पूजा कर रहा है, मुझे उसी घर में बसना है क्योंकि वो उन्हें प्रिय है। और ये शुद्ध चांदी में बने हुए हैं। मैं आपसे सिर्फ इतना कहूंगा, अगर इस दीपावली में आप इनकी पूजा करते हैं, इनको अपने घर की तिजोरी में रखते हैं, आपकी तिजोरी कभी खाली नहीं हो सकती, कभी खाली नहीं होगी। और कैसे पूजा करनी है, इनको क्या करना है, सब जानकारी मैं आपको दूंगा। इस दीपावली इन गणेश लक्ष्मी रुद्राक्ष और स्फटिक के श्रीयंत्र और इसके साथ में मिलने वाले उपहारों को मंगाइए और अपनी दीपावली को शानदार बनाइए। एल फिफ्टी वन कोड है, तीन हजार छह सौ रुपए इसकी कीमत है। अभी ऑर्डर करें और अपनी दीपावली को खुशनुमा बनाएं। नमस्कार।